हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि Income Tax डिपार्टमेंट ने जो है नया पोर्टल लॉन्च किया है, इसमें क्या क्या ऑप्शंस हैं और जो सात टाइप की Income Tax return होती हैं उनमें से हम कौन सी फाइल कर सकते हैं। Income tax return फाइल करने की लास्ट डेट 30 सितंबर तक की है, तो आप 30 सितंबर से पहले अपनी रिटर्न फाइल कर लें। ये पोर्टल लॉन्च किया गया है Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा। इस पर लिखा भी हुआ है e-Filing 2.0। इस पोर्टल के फर्स्ट पेज पे ही इन्होंने गाइडेड टूर भी दिया है कि हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। इसके नीचे इन्होंने वीडियोस भी दे रखी हैं, तो आप यहाँ से भी अगर कोई डाउट है तो क्लियर कर सकते हैं। अगर आपने पहले वाले पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन कर रखा था तो आपको इस पोर्टल पर दोबारा से रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने पुराने यूज़र आईडी पासवर्ड से ही लॉगिन कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि इस पोर्टल पर जो यूज़र आईडी है वो पैन कार्ड ही होता है आपका। तो लॉगिन पे क्लिक करके और यूज़र आईडी में अपना पैन कार्ड का नंबर एंटर करें। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करके अपना पासवर्ड एंटर करें। पैन कार्ड और पासवर्ड एंटर करने के बाद आप लॉगिन कर सकते हैं इस पोर्टल पे। जो आपकी पुरानी डिटेल्स थी उन डिटेल्स को ऑटोमेटिक उठा लेगा ये नया पोर्टल। इसमें सबसे पहले आप अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट कर लें। प्रोफाइल कंप्लीट करने का फ़ायदा ये होगा कि जो भी आपकी डिटेल्स होंगी उसको ये ऑटोमेटिक फिल कर देगा। जो Income Tax डिपार्टमेंट के अनुसार इस पोर्टल को काफ़ी यूज़र फ्रेंडली बनाया गया है और इसमें काफ़ी डिटेल्स ऑटोमेटिक फिल होके आ जाती हैं जब आप रिटर्न फाइल करते हैं उस टाइम पे। प्रोफाइल अपडेट करने के बाद ये शो कर रहा है कि आपकी इस असेसमेंट ईयर की जो Income Tax return है वो ड्यू है। इसके लिए आप फाइल नाउ पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ डिटेल्स मांगेगा कि किस असेसमेंट ईयर की आप फाइल करना चाहते हैं। तो लास्ट ईयर की तो आप सिर्फ अमेंड ही कर पाएंगे अगर कोई उसमें अमेंडमेंट करनी है तो। इस करंट असेसमेंट ईयर की हमें फ़ाइल करनी है तो उसको सिलेक्ट करें। जो नीचे वाली डिटेल्स हैं, फाइलिंग टाइप आप ऑनलाइन करना चाहते हैं या ऑफलाइन करना चाहते हैं, वो अभी सिलेक्ट नहीं हो पा रही हैं, तो आप ईयर सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे शो कर रहा है ये कि आपको ऑनलाइन फाइल करनी है या ऑफलाइन फाइल करनी है, तो जो भी आपको ठीक लगे वो मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद प्रोसीड।
अभी Income Tax डिपार्टमेंट के द्वारा ITR 1 और ITR 4 को ही ऑनलाइन फाइल करने का ऑप्शन दिया गया है। बाकी की आईटीआर अभी आपको ऑफलाइन ही फाइल करनी पड़ेंगी, लेकिन ये इन्फोसिस के साथ मिलकर अपना सिस्टम को अपडेट कर रहे हैं, तो जल्दी ही आप बाकी की आईटीआर भी ऑनलाइन फाइल कर पाएंगे।
अगर आपने Income Tax return फाइल करते टाइम कोई ड्राफ्ट सेव कर रखा है तो यहाँ से आप उसको रिज्यूम कर पाएंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम फाइल कर रहे हैं तो स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक करें। अब जो आपने अपनी प्रोफाइल अपडेट कर रखी है उसके हिसाब से अपने आप उठा लेगा ये कि आप इंडिविजुअल हैं, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हैं या फिर अदर हैं, अदर्स में बिजनेसमैन या फिर कंपनी आएगा। इसमें जो भी आपका स्टेटस है उसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू करें।
अब आपको ITR फॉर्म सेलेक्ट करना है, कौन सा ITR आप फाइल करना चाहते हैं। ITR फॉर्म कुल सात तरह के होते हैं। इनमें से जो पाँच छः सात है वो तो कंपनीज, ट्रस्ट, पॉलिटिकल पार्टीज़ वगैरह के लिए होते हैं, उनकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। हमारे लिए काम के जो ITR फॉर्म है वो पहले चार हैं। अगर आप इसकी भी डिटेल्स देखना चाहते हैं कि आप कौन सा ITR फॉर्म फाइल कर सकते हैं तो यहाँ से ITR फॉर्म सेलेक्ट करने की जगह प्रोसीड पे क्लिक करें तो ये पूरी डिटेल्स में आपको बता देगा वेबसाइट पे ही कि किस टाइप का ITR फॉर्म आप फाइल कर सकते हैं। नॉर्मली जो सैलरीड और पेंशनर होते हैं वो itr 1 फाइल करते हैं। itr 2 उनके लिए है जो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में हैं या फिर जिनकी इनकम पचास लाख रुपए से ज़्यादा है, या फिर आपकी जो रेंटल इनकम है वो more than one house property से ज़्यादा से आ रही है, और अगर आप शेयर मार्केट वगैरह में इन्वेस्ट करते हैं और इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं करते तो आप itr 2 फाइल कर सकते हैं। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं शेयर मार्केट में तो उसको बिजनेस माना जाता है, उसके लिए आपको itr 3 फाइल करनी पड़ेगी। ITR 4 बेसिकली उनके लिए होती है जिनकी प्रिजम्पटिव इनकम होती है। इसमें अगर आपको कोई लॉसेज कैरी फॉरवर्ड या एडजस्ट करने होते हैं तो उसके लिए आप itr 4 फाइल करते हैं। Income tax डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर भी इनकी डिटेल्स प्रोवाइड करवा रखी है। अगर आप फिर भी डिटेल में इनके बारे में जानना चाहते हैं तो आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, वहाँ भी आपको पता चल जाएगा कि आप कौन सी ITR फाइल करना ठीक रहेगा आपके लिए। ये सात तरह की आपकी ITRs होती हैं। तो अगर आप भी शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं या आपका कोई जानकार करता है तो जिस भी प्लेटफॉर्म के थ्रू आप इन्वेस्टमेंट करते होंगे उस पर भी आपको डिटेल्स मिल जाएंगी कि किस टाइप की ITR return आप फाइल कर सकते हैं। यहाँ पर बिल्कुल साफ है, if you are an individual who only invest in the market तो आपको itr 2 फाइल करनी है। अगर आप इन्वेस्टर एंड ट्रेडर दोनों हैं, मीन्स आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आपको itr 3 फॉर्म फिल करना पड़ेगा। जैसे कोई LIC का एजेंट है या फिर कहीं से भी आपको कमीशन या ब्रोकरेज आती है, उसके लिए हम पहले itr 4 फाइल करते थे, लेकिन 2017 में itr 4 को चेंज करके itr 3 ही बना दिया गया है। अगर आप LIC या पोस्ट ऑफिस के किसी के भी कमीशन एजेंट हैं तो आपको itr 3 ही फाइल करनी पड़ेगी। ITR 4S जो पहले होता था उसको itr 4 में चेंज कर दिया गया है।
लास्ट में अगर आप फुल टाइम यूट्यूबर हैं तो उसको आपको एज ए बिजनेस शो करना पड़ेगा और आपको ITR 3 फाइल करनी पड़ेगी। अगर यूट्यूब पे वीडियो पोस्ट करना आपकी हॉबी है तो उससे जो अर्निंग हो रही है आपको, तो उसको आप इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में शो कर सकते हैं। उसके लिए आप itr 1 या itr 2 जो भी फाइल करना चाहें वो कर सकते हैं।
अगर आपको अब भी कोई डाउट है कि कौन सा ITR फॉर्म आपको फाइल करना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर ईमेल करें eofficevlog@gmail.com पर। पिछले साल तक मैंने itr 1 ही फाइल की थी और जो लास्ट वीडियो है Income Tax की उसमें भी itr 1 फाइल करने का प्रोसेस था।
ITR 1 और ITR 2 लगभग एक तरीके से ही फाइल की जाती हैं। जो पचास हज़ार रुपये का स्टैंडर्ड डिडक्शन वहाँ पे हम ITR 1 में क्लेम करते हैं, वो यहाँ भी कर सकते हैं। ITR 2 में बस जो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स हैं वो अलग से दिखाने पड़ते हैं हमें। तो आप जो भी ITR फाइल करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करके प्रोसीड टू फाइलिंग पे क्लिक करेंगे। आप किसी भी मोड में फ़ाइल कर सकते हैं रिटर्न। जब आप रिटर्न ऑनलाइन फाइल कर रहे हैं तो यहाँ पर सिर्फ 1 और 4 का ऑप्शन अवेलेबल है अभी। और इंडिविजुअल की जगह अगर आप हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली HUF करके कंटिन्यू करते हैं ऑनलाइन ITR फाइल करने के लिए तो सिर्फ ITR 4 का ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप अदर्स पे क्लिक करते हैं तो ये ऑप्शन होते हैं आपके पास ITR फाइल करने के लिए। इसमें ITR 5, 6 और 7 होती हैं मेनली, जो कंपनीज़ को या ट्रस्ट को या फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ को फाइल करनी होती हैं, तो इसकी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इंडिविजुअल या HUF हैं तो फ़िलहाल ITR 1 या 4 ही फाइल कर सकते हैं ऑनलाइन। इसके अलावा अगर आप ऑफलाइन फ़ाइल करने की ट्राई करते हैं, ऑफलाइन पे क्लिक करके अगर आप ITR 2 या 3 फाइल करना चाहते हैं तो ITR टाइप सेलेक्ट करके अगर प्रोसीड करते हैं तो यहाँ पे जो प्री फिल्ड डाटा है ये तो आपका डाउनलोड हो जाएगा, जो TDS वगैरह की डिटेल्स होती हैं आपकी। ये डॉट JSON के नाम से फ़ाइल डाउनलोड होती है, लेकिन इसको आप ओपन नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसके लिए जिस एप्लीकेशन की ज़रूरत होती है वो यूटिलिटी हम डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं अभी यहाँ से। इस टाइम तक अगर आपको ITR 1 या ITR 4 फाइल करनी है तो आप फाइल कर सकते हैं। मोस्टली जो सैलरीड और पेंशनर्स होते हैं वो ITR 1 ही फाइल करते हैं।
इस वेबसाइट को इन्फोसिस के द्वारा डिज़ाइन किया गया है और इसमें अभी तक जो प्रॉब्लम आ रही हैं उनको दूर किया जा रहा है इन्फोसिस के द्वारा। जल्दी ही ये वेबसाइट प्रॉपर काम करना स्टार्ट कर देगी। तो अगर आप ऑफलाइन ITR फाइल करना चाहते हैं तो ये यूटिलिटी डाउनलोड कर लें पहले। इस पोर्टल पर जब आप ITR फाइल करेंगे तो अब ये पूरी डिटेल मांगेगा आपसे। पहले जैसे हम सिर्फ ग्रॉस सैलरी और डिडक्शन वगैरह एंटर कर देते थे, लेकिन अब ये ग्रॉस सैलरी में भी आपकी बेसिक सैलरी कितनी है, DA कितना है, HRA कितना है, सारी डिटेल्स मांग रहा है। जब ये पोर्टल ठीक हो जाएगा और प्रॉपर काम करने लगेगा तब हम ITR 1 और ITR 2 और ITR 3 फाइल करने की वीडियो अपलोड करेंगे।
तो आज की वीडियो में ये डिटेल्स थी कि आप कौन-कौन सी ITR फाइल कर सकते हैं और कौन-कौन से ITR के फॉर्म होते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप income tax return की टाइप्स के बारे में या फिर आप कौन सी रिटर्न फाइल कर सकते हैं इसके बारे में कुछ और पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं या फिर मुझे ईमेल करें eofficevlog@gmail.com पर। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।